हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel vishalgautam783 पर। आज है 9 November 2023 और आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ 9 November 2023 के daily current affairs के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहने वाली है। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी ऑल पर प्रेस कर लीजिए, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं तो सबसे पहले आप उस वीडियो को देख पाएँ। और आज की इस वीडियो की PDF फाइल आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी और इस टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप वहां से इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। तो आप इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिए। इस वीडियो के लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा और उस क्वेश्चन का सही आंसर आपको कमेंट में बताना है। तो चलिए चलते हैं आज के अपने टॉपिक की ओर। तो हमारा आज का पहला क्वेश्चन है, दुनिया की सबसे लंबे समय तक शासन करने वाली पहली प्रमुख कौन बनी है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी शेख हसीना। आप इमेज में भी देख सकते हैं, ये हैं बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना और यही दुनिया की सबसे लंबे समय तक शासन करने वाली महिला प्रमुख बनी है। टाइम ने अपनी हालिया कवर स्टोरी में बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना को चित्रित किया है, जो 76 वर्ष की आयु में बांग्लादेश के इतिहास में सबसे लंबे समय तक शासन करने वाली महिला प्रमुख हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा देश 24वें एशियाई तीरंदाजी चैंपियनशिप की मेजबानी करेगा? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी बांग्लादेश। तो बांग्लादेश जो है वो 24वें एशियाई तीरंदाजी चैंपियनशिप की मेजबानी करेगा। बांग्लादेश साल 2025 में 24वीं एशियाई तीरंदाजी चैंपियनशिप की मेजबानी करेगा और बैंकॉक थाईलैंड में आयोजित विश्व तीरंदाजी एशिया कांग्रेस में यह फैसला लिया गया है। बांग्लादेश की राजधानी क्या है? ढाका। बांग्लादेश की मुद्रा है बांग्लादेशी टका और यहाँ के प्रधानमंत्री है शेख हसीना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व दूरसंचार मानकीकरण सभा 2024 का मेजबान कौन सा देश है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए भारत। तो विश्व दूरसंचार मानकीकरण सभा 2024 का मेजबान अपना देश भारत है। हर 4 साल में आयोजित विश्व दूरसंचार मानकीकरण सभा आईटीयू मानकीकरण क्षेत्र का सियासी सम्मेलन है, जो अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ और इस तरह संयुक्त राष्ट्र प्रणाली के 3 विश्व सम्मेलनों में से एक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, फाइड महिला ग्रैंड स्विस 2023 का टाइटल भारत की किस चेस खिलाड़ी ने जीता है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए आर वैशाली। आप इमेज में भी देख सकते हैं, ये है शतरंज की खिलाड़ी आर वैशाली और इन्होंने ही फाइड महिला ग्रैंड स्विस 2023 का टाइटल जीता है। शतरंज में आर वैशाली ने यूके के आइल ऑफ मैन में एफ I D E महिला ग्रैंड स्विस 2023 का खिताब अपने नाम कर लिया। वहीं विदित गुजराती ने सर्बिया के अलेक्जेंडर फ्रेडके को हराकर ओपन सेक्शन में टॉप पोजीशन हासिल की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के मुख्य सूचना आयुक्त के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी हीरालाल सामरिया। आप इमेज में भी देख सकते हैं, ये है हीरालाल सामरिया और इन्हीं को भारत के मुख्य सूचना आयुक्त के रूप में नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गंगा उत्सव के सातवें संस्करण का आयोजन कहाँ पर किया गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी नई दिल्ली। तो गंगा उत्सव के सातवें संस्करण का आयोजन नई दिल्ली में किया गया है। गंगा उत्सव के सातवें संस्करण का आयोजन नई दिल्ली में राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन द्वारा किया गया और इसका उद्घाटन जल शक्ति मंत्रालय के जल संसाधन, नदी विकास और गंगा संरक्षण विभाग की सचिव सुश्री देवाश्री मुखर्जी ने विशेष सचिव एवं महानिदेशक श्री जी अशोक कुमार की उपस्थिति में किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व स्वास्थ्य संगठन के दक्षिण पूर्व एशिया क्षेत्र की अगली क्षेत्रीय निदेशक साइमा वाजेद किस देश से हैं? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी बांग्लादेश। तो विश्व स्वास्थ्य संगठन के दक्षिण पूर्व एशिया क्षेत्र की अगली क्षेत्रीय निदेशक साइमा वाजेद बांग्लादेश से हैं। हाल ही में बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना की बेटी साइमा वाजेद को विश्व स्वास्थ्य संगठन के दक्षिण पूर्व एशिया क्षेत्र के लिए अगले क्षेत्रीय निदेशक के रूप में नामित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व रेडियोग्राफी दिवस कब मनाया गया है? और इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए 8 नवंबर। तो हाल ही में विश्व रेडियोग्राफी दिवस 8 नवंबर को मनाया गया है। हर साल 8 नवंबर को विश्व स्तर पर अंतर्राष्ट्रीय रेडियोग्राफी दिवस मनाया जाता है। यह दिन रेडियोग्राफी के उस मूल्य के बारे में जागरूकता को बढ़ावा देने के लिए मनाया जाता है जो सुरक्षित रोगी देखभाल में योगदान देता है और स्वास्थ्य देखभाल की निरंतरता में महत्वपूर्ण भूमिका रेडियोलॉजिस्ट और रेडियोग्राफर की सार्वजनिक समझ में निरंतर सुधार करता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस प्रसिद्ध संगीतकार का चौरानवे वर्ष की आयु में निधन हो गया है? और इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी लीला ओमचेरी। तो हाल ही में प्रसिद्ध संगीतकार लीला ओमचेरी का चौरानवे वर्ष की आयु में निधन हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने मेडिकल कॉलेजों में हिंदी एमबीबीएस पाठ्यक्रम शुरू करने की घोषणा की है? और इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी उत्तराखंड। तो उत्तराखंड राज्य सरकार ने मेडिकल कॉलेजों में हिंदी एमबीबीएस पाठ्यक्रम शुरू करने की घोषणा की है। उत्तराखंड के स्वास्थ्य और शिक्षा मंत्री धन सिंह रावत ने घोषणा की है कि राज्य के चिकित्सा संस्थान हिंदी में एमबीबीएस पाठ्यक्रम उपलब्ध कराएंगे और मध्य प्रदेश राज्य के बाद इस तरह का पाठ्यक्रम शुरू करने वाला उत्तराखंड देश का दूसरा राज्य होगा। अब उत्तराखंड जो राज्य है इसकी राजधानी दो हैं, एक देहरादून है और दूसरी है गैरसैंण। अब देहरादून जो राजधानी है वो सर्दियों के लिए है और गैरसैंण जो राजधानी है वो गर्मियों के लिए है। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री कौन हैं? पुष्कर सिंह धामी। और राज्यपाल कौन है यहाँ के? गुरमीत सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने किस देश को चार जीरो से हराकर महिला एशियाई चैंपियंस ट्रॉफी हॉकी का खिताब जीता है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी जापान। तो अपने देश भारत ने जापान देश को चार जीरो से हराकर महिला एशियाई चैंपियंस ट्रॉफी हॉकी का खिताब जीता है। रांची में हुए फाइनल मैच में मेजबान भारत ने पूर्व विजेता जापान को चार जीरो से पराजित किया और हॉकी इंडिया ने एशियन चैंपियंस ट्रॉफी जीतने वाली भारतीय टीम की प्रत्येक खिलाड़ी को तीन तीन लाख रुपए देने की घोषणा की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस आईपीएस अधिकारी को सीबीआई के संयुक्त निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी प्रवीण मधुकर पवार। आप इमेज में भी देख सकते हैं, ये हैं प्रवीण मधुकर पवार और इन्हीं को सीबीआई के संयुक्त निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। उनकी नियुक्ति को लेकर सरकार ने अधिसूचना भी जारी कर दी है। इसमें बताया गया है कि वे कार्यभार संभालने की तारीख से पाँच साल की अवधि के लिए या अगले आदेश तक जो भी पहले हो सीबीआई के संयुक्त निदेशक बने रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शब्द को कोलिंस डिक्शनरी का वर्ड ऑफ द ईयर 2023 के लिए चुना गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी एआई।
तो एआई शब्द को कोलिंस डिक्शनरी का वर्ड ऑफ द ईयर 2023 के लिए चुना गया है। कोलिंस डिक्शनरीज ने एआई को 2023 के लिए वर्ड ऑफ द ईयर घोषित किया है, जो हमारे दैनिक जीवन में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बढ़ती प्रमुखता को दर्शाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसे बैंक ऑफ महाराष्ट्र में कार्यकारी निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए रोहित ऋषि। आप इमेज में भी देख सकते हैं, ये हैं रोहित ऋषि और इन्हीं को बैंक ऑफ महाराष्ट्र में कार्यकारी निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। रोहित ऋषि ने श्री ए बी विजय कुमार का स्थान लेते हुए बैंक ऑफ महाराष्ट्र में कार्यकारी निदेशक की भूमिका संभाली है। उनकी नियुक्ति 3 वर्ष के कार्यकाल के लिए है, जो 1 नवंबर 2023 से लागू हुई है। बैंक ऑफ महाराष्ट्र की स्थापना कब हुई थी? 16 सितंबर 1935 को और इसका मुख्यालय कहाँ है? पुणे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टाइम आउट होने वाले दुनिया के पहले बल्लेबाज कौन बने हैं? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी एंजेलो मैथ्यूज। आप इमेज में भी देख सकते हैं, ये हैं श्रीलंका देश के क्रिकेटर एंजेलो मैथ्यूज और यही टाइम आउट होने वाले दुनिया के पहले बल्लेबाज बने हैं। श्रीलंका के अनुभवी बल्लेबाज एंजेलो मैथ्यूज 6 नवंबर को आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप में बांग्लादेश के खिलाफ टाइम आउट दिए गए और वो अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में इस तरह आउट होने वाले पहले बल्लेबाज बने हैं। एंजेलो मैथ्यूज सदीरा के आउट होने के बाद मैदान पर पहुंचे थे, लेकिन गलत हेलमेट की वजह से उन्हें मैदान पर पहुंचने में 1 मिनट की देरी हुई और इस तरह उन्हें नियम के अनुसार टाइम आउट दे दिया गया। पिछली वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि फीफा पुरुष विश्व कप 2034 की मेज़बानी कौन सा देश करेगा। इस क्वेश्चन का सही आंसर था ऑप्शन बी सऊदी अरब। तो फीफा पुरुष विश्व कप 2034 की मेज़बानी सऊदी अरब देश करेगा और इस क्वेश्चन का सही आंसर लगभग सभी स्टूडेंट्स ने सही बताया था। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन है, किस यूरोपीय देश ने 2024 से अपनी गोल्डन वीज़ा पहल को बंद करने की घोषणा की है? इस क्वेश्चन का सही आंसर आपको कमेंट में बताना है। अगर आपको ये वीडियो आज की हेल्पफुल लगी हो तो आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास ज़रूर शेयर करना और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो चलिए चलते हैं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।